आप सभी को सारे फेस्टिवल्स की ढेर सारी शुभकामनाएं इन एडवांस। अभी आने वाली है हरियाली का तीज, तो उसके लिए मैं आप सभी के साथ एकदम सिंपल सा makeup tutorial शेयर कर रही हूँ। वीडियो पसंद आए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करके बताना आपको कैसी लगी। सबसे पहले तो मैंने अपने चेहरे को फेस वॉश किया, ड्राई किया। उसके बाद मैंने टोनर के लिए यहाँ पे लिया है रोज़ वाटर, क्योंकि अगर आपके पास कोई भी टोनर नहीं है तो रोज़ वाटर से अच्छा कोई टोनर आपके लिए हो नहीं सकता। आप इसे लेके अपने चेहरे पे अप्लाई करें। जब टोनर हल्का सा ड्राई हो गया था उसके बाद ही मैंने यहाँ पे लिया है एलोवेरा जेल। अगर आपके पास में फेस सीरम नहीं है या फिर primer नहीं है मेकअप स्टार्ट करने से पहले, क्योंकि primer अगर आप अपने चेहरे पे लगाते हो तो आपका जो बेस है ना अच्छा बन जाता है और आपका जो मेकअप है एकदम स्मूथ बाद में नज़र आता है। तो अगर आपके पास में नहीं है primer तो आप एलोवेरा ले सकते हो, जैसे कि मैंने लिया है। उसे आप अपने पूरे चेहरे पर अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। अप्लाई करने के बाद अब बात आती है यहाँ पे फाउंडेशन की। तो देखिए, अगर आप ये वाला मेकअप फाउंडेशन के साथ करना चाहते हो तो आपको जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ इस तरीके से फाउंडेशन लेके, और मैंने लिया है यहाँ पे फिटमी का, मेरा शेड नंबर है जीरो टू। लेने के बाद आपको इस तरीके से पूरे चेहरे पे अप्लाई कर देना है। अगर आपका फाउंडेशन हल्का सा काला पड़ जाता है और या फिर फटा-फटा हो जाता है तो उसका जो रीज़न होता है ना, सबसे बड़ा रीज़न उसका ये होता है कि आप उसे ठीक से ब्लेंड नहीं करते। तो जब भी आप ब्यूटी ब्लेंडर लें उससे पहले मेकअप करने से पहले कम से कम पंद्रह से बीस मिनट पहले, आधे घंटे पहले पानी में डाल दें। उसके बाद उसका जितना भी एक्स्ट्रा पानी है सारा निकाल दें। उसके बाद अपने ब्यूटी ब्लेंडर पर थोड़ा सा फाउंडेशन लेके उसे अप्लाई करके फिर आप उसे इस तरीके से अपने चेहरे पे लगाएं, अपनी गर्दन पे लगाएं, अपने कानों को बिल्कुल भी ना छोड़ें, नहीं तो बिल्कुल भी इक्वल आपका मेकअप नहीं लगेगा। ऐसा लगेगा कि कानों की स्किन आपकी अलग है, चेहरा बहुत ज़्यादा वाइट हो जाएगा आपका। तो इसलिए और आपको इस फाउंडेशन को ब्लेंड करने के लिए प्रॉपर टाइम देना है, पूरा टाइम देना है। ब्लेंड करने में आपको बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है। जितना अच्छे से आपका जो फाउंडेशन है ये ब्लेंड होगा उतना ही अच्छा आपका मेकअप उभर के आएगा। फाउंडेशन मेरा लग चुका है। अब मैं क्या करूँगी, यहाँ पे अपनी आईब्रोज़ को थोड़ा सा शेप दूंगी, क्योंकि मेरी जो आईब्रोज़ हैं बनी हुई नहीं है। और मैं अपनी आईब्रोज़ को ना बहुत ही कम बनवाती हूँ, जैसे कि किसी की शादी या पार्टी होती है या फिर कोई फेस्टिवल होता है तब बनवाती हूँ, नहीं तो मैं नहीं बनवाती। मैं इसी तरीके से सिंपल सी जो आई, जैसे कि हमारी लिप पेंसिल होती है ना, लिप लाइनर पेंसिल, वैसे ही ब्लैक कलर में आती है, तो उसी से मैं शेप कर लेती हूँ। और उसके बाद जो आईब्रोज़ की ब्रश होती है उससे मैं अच्छे से इन्हें ब्रश कर लेती हूँ और शेप कर लेती हूँ। तो इसी से काफ़ी अच्छा लुक आता है और बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि मेरी जो आईब्रोज़ है बनी हुई नहीं है, बिल्कुल ऐसा लगता है कि मैंने इनको बनवाया हुआ है। तो मैं इसी तरीके से करती हूँ।
और आप फाउंडेशन में अगर चाहो तो कोई डे क्रीम जैसे कि आप यूज़ करते हो कोई भी, तो जितनी क्वांटिटी में आपने फाउंडेशन लिया है उतनी ही क्वांटिटी में आप ले सकते हो कोई भी अपनी डे क्रीम। दोनों को मिक्स करके भी आप अपने चेहरे पे अप्लाई कर सकते हो। ऐसा करने के बाद भी आपका जो मेकअप है बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा। मैं आपको बहुत ही अच्छे अच्छे टिप्स दे रही हूँ, बहुत ही अच्छे अच्छे हैक्स बता रही हूँ जो आपके मेकअप करने में आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। अब मैंने यहाँ पे लिया है आई शेडो। तो देखिए जो मैं अपना आई मेकअप कर रही हूँ ना, बहुत ज़्यादा हाई नहीं करूँगी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा हाई मेकअप करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। हाँ, ऐसा हो जाता है कहीं हम शादी या पार्टी में जा रहे हैं तब हाई मेकअप कर लो चल जाएगा। क्यों चलेगा? क्योंकि वो नाइट का प्रोग्राम होता है, नाइट में हैवी मेकअप अच्छा लगता है, बट दिन में आप इतना हैवी मेकअप करोगे ना एकदम नमूना दिखते हो, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो मैंने यहाँ पे पिंक शेड लिया है और मैं अपनी अच्छे से इसे लगा लूँगी, सेट कर लूँगी, ब्लेंड कर लूँगी और मैं हल्का सा टचअप दूंगी अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग। बस हल्का सा दूंगी, बहुत ज़्यादा हाई नहीं करूंगी, लेकिन बेस के लिए मैंने यहाँ पे पिंक शेड लगाया। अब मैं हल्का सा देखिए मैंने अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग जो मैंने ड्रेस अभी डाली हुई है ये ही शेड मैंने लिया है और लेने के बाद हल्का सा टचअप दूंगी। ये वाला जो आप मेरा आई शेडो आई शेडो पैलेट देख रहे हो ना, ये स्पार्कल वाला है, थोड़ा सा शाइन होती है, चमकीला होता है, तो ज़रा सा टचअप देने से ही मेरा आई मेकअप ड्रेस के अकॉर्डिंग मेरा मैच कर जाएगा। अब मैं यहाँ पे लगाऊंगी लाइनर और जो मैंने यहाँ पे लाइनर लिया है ये मैंने पर्पल का लिया है। लेने के बाद इसे मैं, और लाइनर जो मैं लगाऊंगी ना ये मैं बहुत ज़्यादा मोटा नहीं लगाऊंगी, मैं इसे एकदम लाइट वाला लगाऊंगी, एकदम हल्का हल्का लगेगा कि जैसे कि ऊपर की साइड हम काजल लगाते हैं ना, बिल्कुल आपको वैसा लगेगा। बहुत ज़्यादा इसे मोटा नहीं करूँगी मैं, हल्का हल्का लगाऊंगी। तो हल्का सा मैंने यहाँ पे लगा लिया है अपना लाइनर। अगर आपको लाइनर पसंद है तो आप लगाइए, नहीं है तो आप इसे स्किप करके इसकी जगह आप काजल भी लगा सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, मैंने यहाँ पे लिया है मस्कारा, ये भी मैंने पर्पल का लिया है। और जो भी मैंने प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं मेकअप करने में, इन सब का लिंक मैं पहले ही आपको दे चुकी हूँ। अगर आपने मेरी वो वाली वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप बाय कर सकते हो। तो देखिए अब मैं लगा रही हूँ यहाँ पे मस्कारा। मस्कारा जब आप आपका लाइनर लग जाए ना उसके बाद आप मस्कारा लगाएं, तो मैं ऐसा करती हूँ। ऐसा करने से क्या होता है, जो मस्कारा है वो ठीक से लगता है, ऊपर नीचे नहीं होता। अब देखिए अपने मेकअप को थोड़ा सा सेट करने के लिए, जिससे आपको पसीना नहीं आए और आपका मेकअप अच्छे से सेट हो जाए, आपको बिल्कुल भी चिपचिपाहट वाली फीलिंग नहीं आए, आपकी जो स्किन पे ऑयल बनता है ना, एक्स्ट्रा ऑयल बनता है, तो वो भी आपका नहीं बनेगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है फेस पाउडर और ये मैंने लिया है लैक्मे का। लेने के बाद आपको क्या करना है, इसे इस तरीके से हल्का हल्का लेके और अपने पूरे चेहरे पे जैसे कि टचअप देते हैं ना, इस तरीके से आपको टचअप करना है। इससे क्या होगा, आपका मेकअप सेट भी हो जाएगा, आपको पसीना भी नहीं आएगा, आपको बिल्कुल भी चिपचिपाहट वाली फीलिंग भी नहीं होगी और आपका जो मेकअप है काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग और अच्छा लगेगा।
तो यहाँ पे मैंने फेस पाउडर का टचअप देने के बाद अब मैं क्या करूँगी, हल्का सा ब्लश करूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं करूँगी, एकदम हल्का करूँगी। आप पूरा मेकअप मेरा देख लेना, बिल्कुल भी आपको हैवी मेकअप नहीं लगेगा, एकदम लाइट मेकअप लगेगा। आज का वीडियो उन सभी के लिए है जो एकदम लाइट मेकअप करना पसंद करते हैं और जो हैवी मेकअप करना पसंद करते हैं उनके लिए ये वीडियो नहीं है, क्योंकि ये जो makeup tutorial मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ ये लाइट मेकअप ही है, हैवी मेकअप नहीं है, इसलिए उनके लिए नहीं है, लेकिन आप देख सकते हो, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से मैंने हल्का सा ब्लश किया। ब्लश करने के बाद अब आपको क्या करना है, देखिए आपको थोड़ा सा मतलब अपने चेहरे को, अपने स्किन को, अपने मेकअप को थोड़ा सा शाइनी बनाना है। तो उसके लिए आपको बहुत ही अच्छा हैक बता रही हूँ। आपको लेना है अपना हाइलाइटर। लेने के बाद उससे आप हल्का सा ब्रश में लगाइए और जो आपके हाईलाइट पॉइंट होते हैं उन पॉइंट होते हैं उनको आप हाईलाइट कर लीजिए, या फिर अपने पूरे चेहरे पे भी हल्का सा टचअप दे सकते हो। आपका जो चेहरा ना बहुत ही ज़्यादा शाइन करेगा, ऐसा लगेगा कितना ज़्यादा ग्लोइंग आपका मेकअप हुआ है, बहुत ही बढ़िया। तो यहाँ पे मैंने ब्राउन कलर की लिए लिप लाइनर। इससे क्या करूँगी, पहले तो मैं अपने लिप्स को शेप दूँगी। शेप देने के बाद ही मैं इनको फिल करूँगी। फिर मैं सेलेक्ट करती हूँ, चूज़ करती हूँ कि मुझे अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग कौन सी लिपस्टिक अपने अपने मतलब फेस पे लगानी चाहिए, लिप्स पे लगानी चाहिए, फेस पे नहीं लगानी चाहिए। तो पहले तो मैं थोड़ी सी आउटलाइन बना लेती हूँ। तो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। तो ये देखिए अब इनमें से मैंने दो शेड निकाले हैं ब्राउन। एक बार तो मैं सोच रही थी कि ब्राउन लगाऊं, फिर मैंने सोचा नहीं ब्राउन से ज़्यादा मैच ये करेगा मेरे को लगता है। तो आप लोग बताना ब्राउन ज़्यादा अच्छा लगता है या फिर जो मैंने ये वाला शेड लगाया है ये वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब मैं इनको कर लूँगी फिल। और जब भी आप कोई भी मैट लिपस्टिक लगाते हो, लिक्विड लिपस्टिक लगाते हो ना, उससे पहले अपने लिप्स पर या तो एलोवेरा जेल लगा लीजिए, फाउंडेशन लगा लीजिए, या फिर लिप बाम लगा लीजिए, या फिर फाउंडेशन ही लगा लीजिए। उससे क्या होगा, जो आपकी लिपस्टिक है लंबे समय तक टिकी रहेगी। तो यहाँ पे मैंने फिल कर ली। लास्ट में मैं यहाँ पे बन लगाऊंगी बिंदी, बनाऊंगी नहीं लगाऊंगी बिंदी। तो बिंदी भी मैंने अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग ली है ब्लू कलर में। लेने के बाद बिंदी को मैंने कर लिया सेट। और अब मैं क्या करूँगी, देखिए थोड़ा सा यूनिक लुक मैं आपको दिखाने वाली हूँ। और ये मैंने यहाँ पे लिए इयररिंग्स, पूरी तरीके से मैच नहीं कर रही थी, लेकिन हाँ कहीं तक कर रही थी, मतलब 90% कर रही थी। तो मैंने सोचा चलो यही डाल लेती हूँ। तो ये मैंने इयररिंग्स डाली हैं। इसके साथ का जो गले का है आपको दिखाती हूँ, ये छोटा सा चुन्नू सा बहुत ही प्यारा सा क्यूट सा नेकलेस है। तो इसको भी मैंने वेयर कर लिया इसी के ऊपर। जो मैंने ये टॉप पहनी हुई है ना, टॉप है ये, ये कोई ब्लाउज नहीं है, टॉप के ऊपर मैं आज साड़ी पहनने वाली हूँ। और ये रहा मेरा फाइनल लुक। आपको कैसे लगा कमेंट्स करके बताना। साथ में मैंने बेल्ट पहनी है। और वीडियो पसंद आई तो लाइक करके जाना, शेयर करना। बाय।